पिछले डेढ़ साल से मुझसे सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल कि बिनज़ैद भाई, क्या कभी पुराना FREE FIRE वापस आएगा क्या? अब सुनने में तो ये सवाल बहुत सिंपल सा लगता है, लेकिन इस सवाल के पीछे ना लाखों करोड़ों प्लेयर्स के इमोशन जुड़े थे। और मैं नहीं चाहता था मैं किसी के भी इमोशंस के साथ खेलूं तो मैंने इस सवाल का कभी भी जवाब नहीं दिया, क्योंकि मैं खुद भी श्योर नहीं था कि पुराना FREE FIRE वापस आएगा कि नहीं। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहूँगा, अपनी कुर्सी की पेटी बाँध लीजिए क्योंकि मौसम अब बिगड़ने वाला है, क्योंकि पुराना FREE FIRE फाइनली 100% वापस आने वाला है। और ये बात मैं अपने मन से नहीं बोल रहा, बल्कि इस पे FREE FIRE ने काम भी शुरू कर दिया है गाइस। और आने वाले कुछ ही टाइम में आपको हमारा इमोशन, हमारा पुराना FREE FIRE 100% देखने को मिलेगा। तो आज मैं आपको ऐसी पुरानी 10 चीजों के बारे में बताना चाहूँगा जो आने वाले कुछ ही टाइम में आपको गेम में देखने को मिलेगी। तो वीडियो को पूरा देखना और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज़ भाई लोग आज कर देना। पहले बात करते हैं टेंथ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है ओल्ड लॉबी म्यूज़िक। और इसमें जो म्यूज़िक 100% सेलेक्ट हुआ है ना, वो मैं आपको सुनाता हूं। ये म्यूज़िक सुन के ना कसम से जैसे पुराने दिन सामने आ जाते हैं। और 100% यही वाला म्यूज़िक आने वाले अपडेट में आपको गेम में देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं नाइन्थ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है ओल्ड ट्रेनिंग ग्राउंड रिटर्न। तो गाइज आप सबको शायद याद होगा कि एक टाइम पे हमारे पास ऐसा ट्रेनिंग ग्राउंड था जिसके ऊपर से जिपलाइन गुजरता था और हम लोग छत पे चढ़ के चोरी छुपे बंदूकों को मारते थे। इतनी ज्यादा मेमोरीज है ना हमारी उस ट्रेनिंग ग्राउंड के साथ, और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि आप में से नाइन्टी परसेंट प्लेयर्स ने उसी ट्रेनिंग ग्राउंड में वन टैप मारना सीखा होगा। और अब प्लेयर्स भी ना पिछले एक साल से यही डिमांड कर रहे थे कि पुराना ट्रेनिंग ग्राउंड वापस लाओ, और इसीलिए FREE FIRE ने डिसाइड किया कि वो लोग पुराना ट्रेनिंग ग्राउंड वापस लाएंगे। गाइस एक्साइटेड होना, मैं तो बहुत हूं। अब बात करते एट्थ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है ओल्ड स्पॉन आइलैंड। गाइस आप सबको याद होगा कि एक टाइम पे हमारे स्पॉन आइलैंड में ट्रेन भी थी, दूसरे स्पॉन आइलैंड में जिपलाइंस थी जिसमें हम लोग ऊपर चढ़ते थे, तीसरे स्पॉन आइलैंड में फुटबॉल ग्राउंड था जिसमें हम लोग फुटबॉल खेलते थे। तो FREE FIRE जो स्पॉन आइलैंड वापस लाने वाला है ना, वो है ट्रेन वाला स्पॉन आइलैंड। और कसम से ना मेरे को आज भी याद है, हम लोग उस ट्रेन के सामने खड़े हो जाते थे और वो ट्रेन हमें पीछे धक्का मारती थी। भाई कितना मजा आता था ना उस ट्रेन का धक्का खा के हवा में उड़ने का। और अब फाइनली वही वाला स्पॉन आइलैंड वापस आने वाला है। अब बात करते हैं सेवेंथ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है watch ads for free diamonds. Guys.
आप सबको ये बात तो 100% याद होगी कि एक टाइम पे हम लोग गेम में एड्स देखते थे तो हमें फ्री डायमंड्स मिलते थे। बहुत पहले तो सीधे डायमंड्स मिलते थे और बाद में पिंक डायमंड्स। इतना तो सबको याद होगा ही, क्योंकि मैं जानता हूं मेरी तरह आप में से बहुत सारों ने उन डायमंड से इलाइट पास भी खरीदा होगा। और पिछले दो सालों से ना लाखों प्लेयर्स डिमांड कर रहे फ्री फायर से कि वो वाला इवेंट वापस लाओ, और इसीलिए अभी के टाइम में फ्री फायर भी सोच रहा है कि वो लोग वॉच एड्स वाला सिस्टम वापस लाएंगे। लेकिन अभी मेरे को ये नहीं पता है कि उसमें पिंक डायमंड्स हो गए कि ओरिजिनल वाले डायमंड्स, और या तो उसमें दोनों भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं सिक्स नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है Kalahari return in rank mode. Guys शुरू में जब कालाहारी मैप रैंक मोड में आया था ना, तो प्लेयर्स को ना वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था, लेकिन बाद में जाके रोजाना जब हम लोग उस मैप को खेलने लग गए, वो मैप फिर बहुत सारों का फेवरेट मैप बन गया। लेकिन एक दिन बदकिस्मती से फ्री फायर ने उस मैप को रैंक मोड से हटा दिया और तब से लेकर अभी तक बहुत सारे प्लेयर्स फ्री फायर से नाराज है कि कालाहारी मैप को रैंक मोड में वापस लाओ, और इसीलिए फ्री फायर अब फाइनली कालाहारी मैप को रैंक मोड में वापस लाने वाला है। कसम से ना इतनी सारी पुरानी चीजें वापस आने वाली है ना कि गेम ना अब पहले की तरह एकदम बवाल होने वाली है। तो एक लाइक फ्री फायर के लिए तो बनता है। अब बात करते हैं फिफ्थ नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, जो है show down mode return. Guys आप सबको याद होगा कि आज से बहुत टाइम पहले एक बहुत ही खतरनाक सोलो मोड आया था, जिसमें आप अगर टॉप थ्री पोजीशंस पे आते थे तो आपको विनर्स बैच टोकन्स मिलते थे, जिन टोकन से आप एम फोर ए वन की बहुत सारी स्किन्स को रिडीम कर सकते थे। I am sure आप में से बहुत सारों के पास वो एम फोर ए वन की स्किन्स होगी, या तो कम से कम आपने तो मोड खेला ही होगा। बहुत खतरनाक सोलो मोड था जिसमें आपको टॉप थ्री आने पे ही टोकन्स मिलते थे, और मैं भी कसम से ना गन स्किन्स की लालच में इतना ज्यादा कैंप करता था ना उस मोड में, और मैंने भी एक आईडी में दो चार स्किन्स तो रिडीम की ही थी। और अब फाइनली फ्री फायर में वैसा ही एक हार्डकोर सोलो मोड आने वाला है, जिसमें आप लोगों को टॉप थ्री आने पे टोकन्स मिलेंगे, जिनसे आप लोग खतरनाक स्किन्स रिडीम कर सकते हो। है ना एकदम मजेदार अपडेट। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर पे जो हमारे दो अपडेट्स निकल के आ रहे हैं, जो है return of glider and death uprising mode. Guys glider एक ऐसी अनोखी चीज थी ना जिसको कोई भी पुराना प्लेयर भूल नहीं सकता है। कसम से ना जब ग्लाइडर आया था ना, हम लोग उड़कर कहीं पे भी बैठ जाते थे, या तो साला किसी भी घर में घुसकर एनिमी को सरप्राइज करते थे। और अब फाइनली हमारा पुराना प्यारा ग्लाइडर वापस आने वाला है। और अब उसी के साथ डेथ अपराइजिंग मोड की बात करें तो आप सबको ये भी याद होगा कि आज से दो तीन साल पहले हमारे फ्री फायर में एक ज़ोंबी मोड आया था, जिसमें हम लोग ज़ोंबीज की ऐसी तैसी करते थे और फिर लास्ट स्टेज पे ज़ोंबीज का बॉस आता था, जिसके हाथ में साला कैंची होती थी। वो इतना खतरनाक था ना कमीना कि उसको मारने में बहुत टाइम लगता था, और कई बार तो वो हमारे साथ साथ हमारे दोस्तों को भी मार देता था। और अब फाइनली वो वाला ज़ोंबी मोड भी वापस आने वाला है। गाइस मैं तो बोल रहा हूं पहले की तरह दिन भर खेलने के लिए तैयार हो जाओ। अब बात करते हैं थर्ड नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट होने के साथ साथ हमारे लिए खुशी की बात भी है, क्योंकि अब फाइनली फ्री फायर गेम में पेड इवेंट्स कम लाने वाला है और फ्री इवेंट ज़्यादा। मतलब गेम में अब फ्री इवेंट्स मतलब मिशन वाले इवेंट ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और जो डायमंड वाले इवेंट्स है, जैसे कि मोको स्टोर, फेडेड व्हील, वो आपको अब गेम में कम देखने को मिलेंगे। और अब फ्री की बात हो ही रही है तो मैं आपको बताना चाहूँगा, अब आपको रिडीम कोड मिलेंगे इंडियन फेस्टिवल्स पे। मतलब इंडिया के जितने भी त्योहार होते हैं ना, उन त्योहारों के दिन हमें फ्री का रिडीम कोड मिलेगा, जिसको हमें रिडीम करने पे गन स्किन्स, बंडल्स और भी आइटम्स मिलेंगे। इन सारी चीज़ों से ना एकदम दिल जीत लिया FREE FIRE ने। अब बात करते हैं सेकंड नंबर पे जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है, और ये इस पूरी लिस्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट होने वाला है, जो कि old rank system return. Guys आप सबको पता होगा कि अभी के टाइम में बहुत कम प्लेयर्स रैंक पुश करते हैं, क्योंकि अब रैंक पुश पहले की तरह मज़ेदार नहीं है, क्योंकि पहले क्या होता था, रैंक पुश करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था और तभी जाकर हीरोइक ग्रैंड मास्टर की बहुत ही ज़्यादा इज़्ज़त थी और इसीलिए ऐसे लाखों करोड़ों प्लेयर्स थे जो रैंक पुश करते थे। लेकिन अभी के टाइम में इतना आराम से प्लस होता है, ऊपर से रिवाइवल सिस्टम भी है, अगर आप मरोगे तो आराम से वापस भी आओगे। मतलब वो सीरियसनेस और जो रैंक की इज़्ज़त थी ना, वो एकदम कम हो गई है। और इसीलिए FREE FIRE ने फाइनली डिसीज़न लिया है कि वो लोग रैंक सिस्टम को पहले की तरह इंटरेस्टिंग और सीरियस बनाएँगे, ताकि पहले की तरह ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर्स रैंक पुश करे और गेम खेलने में मज़ा भी आए। और ये चीज़ 110% होगी होगी। तो गेम प्ले इंप्रूव कर लो, क्योंकि अब रैंक पुश आसान नहीं होने वाला है। अब बात करते हैं फ़र्स्ट नंबर की, जहाँ पे हमारे पास बहुत सारे अपडेट्स निकल के आ रहे हैं, जैसे कि ओल्ड केडी और किल एनिमेशन रिटर्न। मतलब पहले के टाइम में जब आप एनिमी को नॉक करते थे ना या तो मारते थे, तब स्क्रीन पे एक अलग एनिमेशन दिखता था, और अब आने वाले कुछ ही टाइम में वही एनिमेशन आपको वापस दिखेगा, मतलब एकदम ना पुराना फील आएगा। अब बात करते एक और इंपॉर्टेंट अपडेट की, जो कि chip system will be remove. मतलब अभी के टाइम में जो आपको गेम में वन टू थ्री और एक्स वाई चिप सिस्टम देखने को मिलता है ना गन्स में, वो बहुत ही जल्दी गेम से हटाया जाएगा, क्योंकि इन चिप से ना गेम थोड़ा डिसबैलेंस हो गया था। और आपने तो ये चीज़ खुद भी नोटिस की होगी कि जब आपके गन में ट्रिपल चिप लगा होता था ना, एनिमी एक सेकंड में ही मरता था, जो कि सही बात नहीं है, क्योंकि जितना मुश्किल होगा ना एनिमी को मारना, उतना ही ज़्यादा मज़ा है। अब और भी यहाँ पे बहुत सारे अपडेट्स हैं, लेकिन इनके बारे में मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ। जैसे कि फैक्ट्री की छत पहले की तरह बंद हो जाएगी और समर्स और विंटर्स में हमें थीम्ड मैप देखने को मिलेंगे, और ऐसा भी बोला जा रहा है कि सीएस में हमें और भी मैप्स देखने को मिलेंगे और भी बहुत सारे छोटे मोटे अपडेट्स है जो आपको आने वाले दिनों में पता चल ही जाएँगे। और मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इन सारे अपडेट्स के लिए। आपकी क्या राय है मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बोलना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, इस वीडियो पे एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all.